हलो बच्चों कैसे हैं आप मैं जे सिंग एक बाद फिर से आपका हार्दिक स्वागत करता हूं हमारी आज की सिंदी माध्यम की कक्षा में तो बच्चों जैसा कि आपको दिखाई दे रहा है हम चर्चा शुरू करने वाले हैं आज भई मैंड़क के बारे में तो मैंड़क की तो हम पहले भी कर चुके हैं आज हम चर्चा करेंगे यहाँ पर मैंड़क से जुड़े वे कुछ प्रश्णों के बारे में यानि कि हम बात करें कुछ conceptual यो questions होते हैं जो प्रश्णों होते हैं उनके बारे में हम यहां पर चर्चा करेंगे ठीके बच्चों तो चलिए तो रिपाठी, very good evening बेटा, very good evening तो फटाफट से सारे students आ जाईए, connect हो जाईए क्योंकि हम अब session को start करने ही वाले हैं, मतलब almost हमने चालो कर दिया है सिर्फ अभी वारता लाप चल रहा है है ना? चलिए, तो जैसा कि आपको पता है कि हम जुड़े हैं, इंडिया के सबसे बहतरियन मंच पर, इसका नाम है अन Academy और यहाँ पर इस मंच पर आपको मिलती है ऐसे शिक्षा, जिसके आप सच में हकदार हैं, तो हकदार हैं तो वो भी किसमें अपनी मातर भाशा में पढ़ने का अपनी मातर भाशा में पढ़ने का एक अनूठा अंदास होता है एक अनूठी चीज होती है कि हमारा जो लगाव होता है हमारी भाशा से जुड़ा हुआ होता है है न बच्चो, चलिए तो चौदरी कंचन, गुड इवनिंग बेटा जै मतादी, लेट्स रॉक है न, चलो तो भाई बात करते हैं किसके बारे में अपने बारे में तो में बच्चों को बताई चुका हूँगा मेरा नाम भाई अजय सिंग है मैंने बी फामा, एम फामा किया है रास अनूश्टी फेल्ट साइंस जैपूर से ठीक है, आठ वर्षों का अनूबव है और विकत आठ वर्षों में लाखो विध्यारतियों को उनके लक्षी को प्राप्त करने में मैं सक्षम कर चुका हूँ और इसी के साथ मैं अब आपके समक्ष उपस्तित हूँ और बच्चों, अगर हम बात करें बई मैं कहां से बिलॉंग करता हूँ तो मैं शिक्षा की काशी कहे जने वाले कोटा राजिस्थान से बिलॉंग करता हूँ ठीक है बच्चों, चलिए बेटा, आप नर्सिंग की बात करते हो नर्सिंग का लेबल तो बहुत कम होता है यहां पर आप नीट लेवल क्रेक करते हो नीट यूजी को क्रेक कर सकते हो बेटा तो यह तो बहुत छोटी चीज कह दिया आपने है ना, चलिए वेरि गूड इवनिंग बेटा, सभी को मेरा प्यार भरा नमस्कार सुहानी शाम है हलकी हलकी भीनी भीनी ठंड भी पड़ रही है आनंद ही अलग है हाथ में अगर क्या हो, भई एक चाय की प्याली हो और एक पकोड़े की प्लेट हो, तो क्या है नहीं क्या मौसम रंगीन हो जाता है यह नर्सिंग क्या होता है बेटा नरसिंग एक exam है जो की medical श्मा किजीगा जो medical solidarity है लेकिन हाँ जो hospital में nursing staff होता है उसके लिए exam conduct किया जाता है ठीक है तो उसी के लिए exam होता है तो वहाँ पर भी जो है यहाँ पर human anatomy आती है human physiology भी आती है even थोड़ी बहुत pharmacology की भी pharmacology भी आती है biotechnology एमको आइकोनिक प्लस दो तरह के मिल यातते है तो पस्नल मेंटरशिप यानि की व्यक्ति-काद्मादर्शन आपको प्राफट हुता है अध्यान यूजन करता देखने को मिलते हैं परिक्षण विशिषण देखने को मिलता है अध्यान सामगरी यानि कि विशिष प्रकार के नोर्स और अभ्यास सत्र आपके गंतव इस्तान तक पहुँचा दी जाते हैं अगर लाईव क्लास की बात करें हम तो यहाँ पर आपको प्लस कोर्स के अंदर अल सिमित लाईव क्लास देखने को मिलती है सापता एक टेस्ट मिलते हैं सन्ड़्चित पाठे क्रम होता है और अल सिमित पहुँच के साथ आप हिंदुस्तान के किसी भी कोने में बैटकर इनका भरपूर अनन्द ले सकते हैं ठीक है बच्चों? चलिए चलिए सर आप मेरा 30% सेलेबस हुआ है अभी cover कर सकते हूँ क्या? बिटा गौरी शंकर मीना जी आपका अगर 0% भी हुआ है न तो भी बिटा आप cover कर सकते हो बस जुड़े रहो बने रहो हमारे साथ ठीक है? तो भई अजेसन जी का code इस्तमाल करना है 10 पृतिशत की क्या मिल जाएगी? भई छूट मिल जाएगी लाभनवित हो जाएगे आपकी धनराशी बच जाएगी कोर्स क्या है? भई हमारा या तो प्लस लेलो या आइकोनिक लेलो छे महा का लेलो या बारा महा का लेलो इच्छा आपके उपर है ठीक है? तो एक बार का investment है बटा जिंदी की बर कमाई करके देगा समझ रहो बात को एक और code है बटा मेरा कौन सा? शेर शाह है जी मतलब तेरी मेरी गले होगी मशूर बटा ट्रेंडिंग सॉंग था ना 2021 का सुपर ट्रेंडिंग सॉंग था ठीक है आपको पता है 45 बिलियन से 145 मिलियन से जादा लोगों ने इसको सुना है ठीक है? तो ट्रेंडिंग है तो भाई या हमें भी क्या करना है ट्रेंडिंग में आना है ना? तो भाई लगा दो शेर शाह और ले लो ट्रेंडिंग में 10% की छूट क्लियर है? चलो हाँ जी बिलकुल बेटा रियल में चलो चलो अनकेडमी प्रोडिगी की बात कर रहे हैं बेटा प्रोडिगी है All India Level का टेस्ट है हाँ जी All India Level का है जैसे पहलो थो थे थी ना हमारी AIPMT हाँ जी All India PMT एक्जाम होता था वैसे ये All India का क्या है ये UP है All India Level UP तो इसको हम क्या बोल देंगे It's AIUP है ना? तो यानि कि All India Unacademy प्रोडिगी तो AIUP में क्या करना है भाया आपको enroll करना है ठीक है क्यों enroll करना है बिटा आप यहाँ पर reward के साथ में अवार्ड भी जीत रहे हो 23 जनुमेरते स्टार्ट हो रहा है दस बजे सुबह हो जाएगा सभी बच्चों के लिए है अपने भाई बेनों को भी जोड़ लेना कक्षा साथ से आठ से नवी से दसवी से ग्यारवी से बारवी से इंजिरिंग करने वाले और मेडिकल एस्पारेंट्स के लिए सभी के लिए है तो बिटा यहाँ पर enroll करने ना है आप सभी को क्या एंडर्सिंग वाले भी हो कर लो बिटा एंडोल कर लो ठीक है और अलिटा लेवल पर हो रहा है एकसाइटिंग स्कॉलरशिप मिलने रिवार्ड भी करना क्या है करना इतना सा है कि मेरा नाम इस्तमाल कर लेना बस और कोई आपसे ख्वाहिश नहीं है है जी तो हमने आपसे ख्वाहिश की ही तो क्या थोड़ी सी शिदत और थोड़ी सी व एंट्री ले लोगे क्लियर है बिल्कुल क्लियर है वेरी गूड इनिंग यासमीन रोहित पटेल उर्मिला यादव अनुरादा त्रिपाटी सभी को मेरा प्यार भरा नमश्कार है जी तो भाई चब भाईयों बहनों सुनते हैं अब किसके बारे में एक्साइडिंग रिवाट्स के बारे में है ना तो बेटा रैंक वन को मैक्बुक एर मिल जाएगी एपल आइफोन मिल जाएगे एपल आइपेड मिल जाएगे तो देख लो बेटा होसता है कि अगली बार तुम जो लेक्चर देख रहे हो ना तो यह तो मैक्बुक एर में दे वके चलो, तो बटड़ा शëड़्ूल कुए इस तरह से है, आपके सामने test 1 बट़ा कब हो रहा है, आपका जनवरी 23 को हो रहा है और test 2 की बात करें 29 जनवरी को हो रहा है, test 3 की बात करें puisque 6 फर्वरी test 4 भोले तो फर्वरी 13 को तो बिटा एक बार नहीं चारो बार एंडूल कर ले ना बार बार डेट पे समझ गए? कोड क्या अस्तमाल करना है? बिटा मेरा नाम ही मेरी पहचान है ना है ना? समझ रहो? तो अजे सिंग दी या फिर शेर्शा ले जाना करोगे नहीं करोगे? एंडूल कर ले ना? कक्षा 7, 8, 9, 10, 11, 12 सबी के लिए बिटा बस जीत लो रिवार्ड्स, अवार्ड्स तो बैचलर फॉर नीट यूजी 2022 के लिए यहाँ पर आपके लिए 12 दन विर्दी शुरू हो रहा है अलफा चीवर बैच है नीट 2023 की बात करें अलफा लिडर बैच आपके लिए यहाँ पर शुरू हो रहा है आज के डाउट का फीचर बैटा बड़ा शांदार, जानदार, जोरदार, जबरदास फीचर है बैटा किसी प्रकार की मन में कोई शंका हो कोई पशोपेश मत रखना, बस क्या करना डाउट का मतलब है बैटा डाउट इसका कोई धर्म नहीं है, कोई जाती नहीं है, कोई दामान नहीं है कोई इमान नहीं है, इत्ती सी बाते वो तो डाउट है आ गया जो आ गया, बस आ गया तो इसका उत्तर शाहिए, और उत्तर कौन देगा भई हम देंगे न, हम देंगे न, जब हम है तो क्या गम है, जब हम ना हो तो कहना के गम है, तो करना क्या है बेटा, ask a doubt, question पूछ लो, हैं जी, किस से पूछो, भई क्या करो, फोटो खेंच लो, screenshot ले लो, post कर दो, दबा दो, ask now का बटन, और पहुंच जाएगा किस के बाद, भई, educator के पास में, वो क्या करेंगे, देखेंगे, समझेंगे, क्या बना के देंगे, वीडियो का solution बना के देंगे, और कहां तक पुछेंगे भई, आपके द्वारे, तो तेरे द्वारे पे आया solution, आएगा न, तो आएगा बेटा, भाशाओ का बंदन है नहीं, हिंदी में यानि कि 6.1 का offer चल रहा है, तो plus and iconic लेते हो, तो घर पे notes भी पहुंच जाएंगे, और अभ्यासतर भी पहुंच जाएगा, किस में, भाई आप छपे वे में, यानि कि print अवस था के अंदर, समझगे, 18 मेंत का लेते हो, तो दो मेने का free मिल जाएगा, वो बच्चे, जो अभ बात करें, 22-23 में देना चाते हैं, तो वो यहाँ पर जोइन कर सकते हैं, ऐसे बच्चे जो अभी 11 में अब आएंगे, और NEET देना चाते हैं, तो चोईस मेने का भी हो ले सकते हैं, तीन मेने का subscription बेटा, free मिल जाएगा, प्लस का, ठीक है, समझे रहो बात, तो भी code क्या करन आते हैं, नाम यह मेरा, इसी से काम चलाता हूँ बिटा में तो, है ना, तो इस नाम क्या करोगे, आप इस्तिमाल कर ले ना, बस, है ना, चलो, तो enhance your last my preparation, नीट यूजी, 2022, तो भी हमारे साथ बना लो, 6 मेने के subscription ले लो, और study material भी घर पर आ जाएगा, टेंशन का ही किये, hurry अब, यानि कि, हरी, अब तो उठ जा, बिटा, ये हरी के लिए बोला जा रहा है, कि हरी अब अब उठ, तो बिटा, हरी कोन है, हरी का नाम लो, भगवान विश्नु का नाम लो, और बस हो जाओ शुरू, समझे रहे हैं, बात क्यों, चलो, तो बैं, नीट यूजी, मेगा, क शेर शाह, टिका देना, है ना, बिटा करना क्या, कॉंबेक्ट है, सबसे अच्छी बात, बिटा, हिंदी मीडियम वाले बच्चे हैं, हमारे प्यारे प्यारे, हैं, तो हिंदी में हो रहा है, और Bunu है है, तो इस से बढ़िया बाद क्या होगी, हैं, पांच करोण सक्की किर कर लो अपने अंदर जिस दिन जीतने की भूग पैदा हो गई ना पीछे मुड़के नहीं देखोगे याद ना मेरी बात को यह जो भूग होती है जिन्दा करने पड़ती है तूट पड़ते हैं एक्दम खाने पर जैसे हमें बहुत जबर्दस भूग लगती तो तो टूट प सालों के लिए तेरा वालों के लिए सेप्रेट है पैतालिस मिनिट को होगा थाइस प्रश्न पूछे जाएंगे दुआधार पारी खेलना चोक्के पर छक्के मारना और बाउंडर पार बोले जाएंगी तो यह सब रहे जारे गजजट क्या होंगे आपके हाथ में आ जाएं है ना चलो तो नीट यूजी मेटा कॉमबेट है बिटा आपका सेलेबस आपके समक्ष उपस्तित है तो स्क्रीन शोट ले लो बड़े प्यार से ले लो वेरी गुड़ी इवनिंग बिटा वेरी गुड़ी इवनिंग सुदांचू याद आओ बिलकु सुदांचू जी काद और क्या चाहिए सेलेबस ले लो बिटा जो कक्षा 11 के अंदर है वो अपना फेडिक्स केमिस्ट्री और बायलोजी का सेलेबस ले लो भाई बहुत एक विज्ञान रसायनिक विज्ञान और जी विज्ञान देख लो स्क्रीन शोट ले लिया ले लिया सबने भाई थम्बे पूर्न पर शेंकला की तो यह बच्चा स्कूल जा रहा है यह बच्ची भी इसकूल यह ना याद करो अपने पुराने दिन है हम भी जब बच्चे होते नाम हमारा होता चुन्णू मुन्नू है खाने को मृते लड़ू तो बेटा लड़ू दुम घा चुके यह बच्पन व जाते थे आता तहे बिल्कुल बिटा शान्दार जोड़दार मजा आता था मुझे थे वसकूल नहीं जाने में तो मढकला जबर ते पढ़ लेकि करके में ऐस एक को पढ़ रहो हो तो पलो कि NES घुर्ण सोचा नहीं था तकदीर यहां लाएगी मंजिल पर आते ही कि बोलते हैं जान चली जाएगी नहीं जायेगी बीटा मंजिल पर कभी जिल जान ना जाती है मंजिल पर ऐके तो फटख कर जाती हे क्या करेंगे जंडा गारदेंगे जंडा क्या फ्लैग जार गार देंगे ना ये लो ऐसा होता ना फ्लैग ये हमारे इंडिया का फ्लैग मान लो आप क्या करेंगे हम भाई जंडे गार देंगे किस में इस बार तो नीट के एक्जाम में तो 2022 में किस की बारी है बिटा हिंदी मीडियम वालों की बारी है या नहीं है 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 जी बारी हिंदी वीडिया वालों के चलो बच्छों तो अब प्रश्ण संकला शुरू कर दें है एनर्जी का लेवल हाई है या नहीं है बता दो मुझे एक बार चैड़ बॉक्स में आनंदी के अनुभूती प्राप्त हो रही है नहीं हो रही है जी अशिता बिंद बिटा क्या बात है जी क्या बात है चौदरी कंचन जी सर गौरी शंकर मिना जी नमस्कार मिना जी नमस्कार ठीक है चलो बिटा तो पहला प्रश्ण आ रहा है धुवाएदार प्यारी प्यारी के साथ में सर क्लास की कोई सही टाइम नहीं है सही टाइम टेल व Alda में सारी बात बताने वाला हूं सारा टाइम टेबल आपको बताने वाला questão कब कब किस- kis की क्लास ह荊गी तो बस क्या करोगे ऊपने पृट कोई छोड़की प्ताल कोई मैदान छोड़की मत-भाग जाना व duration तो बिटा क्या करने वाला हूं है याम नाम राद अक्के बॉइत करूंगा सारे बने रहना एंड में सब बात करेंगे तो अभी शुरुआत करते हैं किसकी बिटा प्रश्णों की 23 वाले दे सकते हैं सर 22 मिनीट बिटा अगर आप कक्षा 12 में हो सुनो अगर कक्षा 12 में हो तो आप नीट दे सकते हो ठीक है तो कोई दिक्कत वाले बात है ही नहीं और कक्षा 11 में हो तो बिटा नहीं दे सकते फिर तो इंतिजार करो किसका 2023 का अगला साल आने दो मेरे लाला आ और बात हो गई भहात सारी अब प्रश्ण हल कर लेते हैं तो पहला प्रश्ण आपकी computer screen पे 0 रुपए के लिए हुँँ चलो भाई हो जाओ शुरू तो मैंडक में क्रियात्मक व्रक होता है मेंडक में क्रियात्मक व्रक्य होता है बढ़ी कौन सा होता है बता दो भई चार आप्षिन आपके समक्स उपश्टित हैं बच्चों और बिल्कुल भी देखो गलत आंसर ना देना ठीक है सही देने की जिम्मधारी आपकी उपर है बदाने की जिम्मधारी मेरे उपर है चालो आंसर देदो भई क्या है मेंडक में क्रियात्मक व्रक्य होता है बढ़ी कौन सा क्रियात्मक व्रक्य है मेडम की मेडक की बात कर रहे हैं तो सर मेरे 12th का 3 year हो गए है मैं दे सकती हूँ इस बार अरे बिल्कुल बेटा क्यों ने दे सकते हैं जरूर दे सकते हो 25 साल से कम उमरों नीची बस इतनी सी फ़रक है हाँ तो भई आंसर क्या है प्रोनेफरिक नहीं मेजोनेफरिक बिल्कुल सही उत्तर क्या होगा मेजोनेफरिक अब मुझे एक बात तो बताओ अगर मेजोनेफरिक की बात करते हैं तो मेजोनेफरिक का मतलब क्या होता है कोई बतासता है मुझे चैट बॉक्स के अंदर मेजोनेफरिक का मतलब क्या होता है क्यों बोला हमने इसको मेजोनेफरिक के डिनी होती है कोई तो कारण होगा बेटा जी कोई तो रिजन होगा मीजोनेफ Radio के बारे में कौन बताएगा कौन बताएगा भई मीजोनेफ Radio क्या उता है बेटा मैंने आपसे कई बार कहा है शब्दो को तोड दीजिए हैं जब भी को दो शब्दे मिलते हैं तो एक नई शब्द का निर्मान होता है अगर उसका अर्थ समझना है तो उसको तोड दीजिए बीच में से तोड डालिए क्या करेंगे? भई मीजो को अलग कर देंगे है ना? और किसको? धन किसकी बात करें हम नेफ्रिक को अलग कर देंगे तो, पैटा, मीजो का मतलब गार हम बात करें, तो यानि कि ये कैसी होती है, बुए ब्रून आवस्था की बात करते हैं हम, ठीक है, थोड़ा दा back में चलते हैं हमान, past में गए, तो इसको कह हम क्या बोलते हैं, ब्रून आवस्था बोलते हैं, यानि कि वरंटीब्रेट की बाद कर रहे हैं ठीक है अब देखो मीजो का मतलब क्या हो गया अगा इन्ट नेफीरी यह गुर्दा ये गलती से मुर्दा लिखाए में आ गया बताओ भई अभी तो कांड हो जाता है सर अस्थाई मुर्दा लिख दिया आपने तो गुर्दे की जगे बिटा गुर्दा है ठीक है तो मध्यम है और अस्थाई गुर्दा इसको क्या बोलते हैं मीजोनेफरिक कीडिनी बोलते हैं ठीक है क्या करते हैं गुर्दे की रूप में कारे करता है अस्थाई गुर्दे की रूप में सुक्या बोला हमने यहाँ पर हमको मीजोनेफरिक कीडिनी बोला वे मेंड़क के अंदर पाई जाती है समझ गए क्लियर है तो आंसर क्या हो गया बिटा पहले का B हो जाता है अगले दोर बढ़ें चलो भई दो बंदे छोड़ भागे हैं मैदान ये कौन कोन है भई कौन दो बंदे जो मैदान छोड़ के भागे हैं मुझे नाम बता दो फटा फट से अगली वार आते हैं इनकी क्लास लेनी है बच्चो नाम बता लो दो बंदे बैदान छोड़ के भाग गए हैं हाँ अगला प्रशन मेंडक में बिडर नाल पाई जाती है बही क्या होती है बिडर नाल और कहां पाई जाती है कौन बताएगा मुझे वरक में विशन में मुतरशे में या कलॉयका में उत्तर दीजिए बिटा सोला बच्चे उचुके हैं दो बच्चे और भाग गए हैं हैं पांच बच्चो ने मेदान छोड़ दिया है क्यों भाई बिल्कुल बिल्कुल बिटा वरक में अच्छा चलो सही जवाब क्या है अब बताओ बिडरनाल क्या होती है कौन बताएगा मुझे बिडरनाल के बारे में बिल्कुल बिल्कुल बिडरनाल के बारे में चर्चा कर लो बिटा क्या बात है तीन बंदे फिरा गए हैं उननीस हो गए हैं वापस बिटा कि यह बाद मेदान छोड़ के मत भागो रहें पडोसी का WiFi का passport करलो लेकिन मेदान छोड़ के नहीं भाग swirl है ठीक है आपको एक real घटना बताओं बटा एक real घटना इंस्टिट हुई है किस की चन्ने की ठीक है चन्ने पे एक जो कूली था एक इंसान ठीक है वो railway wi-fi किसे बेटा railway का wi-fi आपको अभी जब train में सफर करते थे अभी तो कोई नहीं कर पा रहा है है जी को रोना काल तो बेटा जब train में सफर करते तो railway का free wi-fi मिलता है ना railway के नाम से मिलता है नहीं मिलता है जवाब दो बताओ बहीं बताओ रेलवाइर मिलता है ना तो उन्होंने क्या किया बेटा उन्हों ने उस railway यहने की free wi-fi का यूज करके क्या करी उन्होंने पढ़ाई करी है ना है पढ़ाई करके उन्होंने क्या करा IAS की पद प्राप्त करी सोचो एक आप एक कूली से लेकर कहां की जर्णी आइस की जर्णी समझ रहो तो बेटा होना चाहिए कुछ तो होना चाहिए कि सर्क क्लियर दिखाई नहीं दे रहा है बेटा चेन नहीं है लिख रहा है कुली लिख रहा है रेलवे वाइफाई लिखर गाए, रेलवायर होता है, बेटा, फ्रीर नेट चलता है, है ना, इतना ही बता रहा है बस, परिशान ना हो, तो मेंड़क में बिड़नाल का होती है, बिड़नाल जो यह व्रक्त के अंदर पाए जाती है, और एक तरसे क्या है, यह बिडर ओर्गन होता है कैसा होता है स्फेरिकल होता है कैसा होता है स्फेरिकल होता है बुरे रंग का होता है ब्राउन कलर का होता है किसमें पायाता है बिटा गर बिड़न नाल की बात करते हैं तो यह किसमें पायाती है तोड के अंदर पायाती है किसमें तोड के अंदर पायाती है ठीक है ठी बात पर यह पायाता है और नर्व मादा के क्या गोनारड में होता है कब इसकी बात करते हैं हम यहां पर लारवल स्टेज में ठीक है तो लारवल स्टेज के अंदर इस्टेज में यह नर्व मादा में पाया जाता है आती ये बात समझ में क्लियर है लालाओं बिलकुल क्लियर है ना आगे बढ़ें चलो भई पता बढ़िए बिडर ओर्गन बोल दूँ ठीक है निम्नलिकित में से व्रक का मेंड़क में क्या कार यह बताओ मिंड़क का कारी में वरक्क का कारी क्या होगा है उत्सरजन परासरन नियमन लारवा में हीमोपॉयसिस या उप्रुक्त सभी उत्तर दीजिए बच्छों हैं पांच बच्चे मैदान छोड़के भाग चुके हैं फिर कनेक्ट हो जाएं दो बच्चे कनेक्ट हो जाएं मजा नहीं आरा क्या हाँ जी तो बेटा क्या करेंगे क्या बात है डी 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 चंदली शर्मा ए बता रहे हैं अच्छा बेटा मेरी बात सुदो मुण वरक्क का का में होता है उत्सरजन करना ठीक है फिर दूसरा परासरन का नियमन करना और लारवा में hemopoiesis, महत्वपूर्ण हो जाता है तो answer क्या होगा बिटा, D हो जाएगा D is the correct answer समझ रहो मेरी बात को भावनाओं को समझ रहो बिटा है ना, चलो नर्मेंडक में मुत्रवाहिनी समवहन करती है, मुत्र का शुक्राणू का मुत्र का वो शुक्राणू का दोनों का या किसी का भी नहीं, उत्तर दीजिए प्रश्न का उत्तर दीजिए बच्चों, उत्तर दीजिए सर, निकिल सर की special class है बिटा, मैं क्या कर सकता हूँ बिटा अभी तो मैं क्या कहूँ भई, आपको attend करनी तो आप जा सकते हैं, मैं कुछ नहीं कहता है बिटा वो आप पर depend करता है दोनों recorded होती है आपका वीवी देख सकते हो, जैसे आपकी इच्छा इसमें बताना क्या है बिटा क्या answer होगा बिटा, very good मुत्र और शुक्राणू दोनों का करेंगी आपके तो answer क्या हो जाएगा, C हो जाएगा next question मेंड़क के व्रक में वलकुट तथा मद्ध्यांश यानि कि कॉर्टेक्स और मेडलरी क्या होता है बाई, कम विबेरित होता है अधिक विबेरित होता है अनुपसित होता है, क्या कोई नहीं मेंड़क के व्रक में वलकुट और मद्ध्यांश यानि कि कॉर्टेक्स और मेडलर की बात करते हैं तो बही बताईए क्या होता है क्या होता है, अनुपसित होता है क्यों होता है, कोई बताएगा मुझे देखो मेंड़क के अंदर कितनी होती है है में डग में बात करें 2 kidney होती है है ना होती है नहीं JULती है दो kidney है ठवीक है और कैसे होती है यह मुँलते हैं कि bisa क्था कि मोते है ट्राई ल póve ow लेटेड होती है ठीक है तीसरी बात करें तो इस में क्या होता है लूप ओफ हैनु नहीं पाशाता लूप ओफ हैं ली क्या होता है है, एक सेंट होता है समझ जाना अनु पस्थित होता है किसकी बात करते हैं हम solution लोप सिर्क बंच बालों में यूप sources के समान क्या बोलते हैं यू पिनके समान होता यह महिलाय लगाती है ओल अब जब यह absenth है इसमें, इसमें क्या होती है? Malpigean tubules होती है क्या होती है? Malpigean tubules होती है Malpigean न लिगा है जिनको बोलते हैं, घीकिए क्या कटी है? drone करती है किसको waste को excretory waste चैने drone होता किसके अंदर? celomic fluid, है ना? celomic cavity में, celomic fluid के रूप में इसको क्या बोलते हैं हम यहाँ पर इसी रहें को क्या बोलते हैं नेफ्रोस्टॉम भी बोलते हैं राम राम सर जी बिल्कुल राम राम आई बात समझ में तो बिटा मेंड़क में अगर बात करें वरक और वलकुटर मध्यांच इस्तार वो क्या है अनुपस्तित है वरक के मैंड़क में उत्सर जी पधार्थ क्या होता है यूरिया अमोनिया या यूरिक अमल होता है क्या होता है यूरिया अच्छा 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 पक्का यूरिया होता है भई पक्का यूरिया होता है बच्छो चलो चलो बिल्कुल सही अगर आप क स्कृट्टर waist किlying ne YES कौन निगालता है बरी अमोनिया निकालता है उए टोड़ु वावा कूर निकालता है वेटा तोड निकालता है कौन निकालता है तोड निकालता है समझ गए क्यों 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 कि तोड क्या है भाई या लारवा और लारवा कहा है भाई पानी में अब जब पानी में है तो क्या करेगा भाई पानी में रहता तो क्या निकालेगा अमोनिया निकालेगा हैं जी समझे रहो बात को क्योंकि अमोनिया निकालने क्या चाहिए ज्यादा पानी चाहिए तो कहां मिलेगा भई ये जीव पानी में जब वहाँ पानी ही पानी है तो वहाँ अमोनिया रिलीस कर देते हैं अच्छा एक बात बताओ तो, कहीं और भी पढ़ते हो, क्या तुम हमसे अब भी महबत करते हो, है, चलो, तो बात ये बिटा, कि अब अगर ये ज़्यादा पानी है, तो भई हमारे अंदर अमोनिया क्यों नहीं होता एक्सक्रीट, ये बताओ भई, कौन बताएगा? क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है, अनुच कुछवा, बताओ भई, हमारे अंदर क्यों नहीं होता आमोनिया का सीक्रिचन, कोई बता सकता है मुझे बालक, हमने बात करी भी ये, नहीं पढ़ते सर हैं नहीं पढ़ते अरे पढ़ते तो हो कहीं और भी पढ़ते हो क्या तुम हमसे अब भी है जी महबत करते हो नहीं करते हो तुम जिनके हो अभी उनके बारे बताना क्या आता है उनको हमसे अच्छा समझाना हमने तो लिख लिख के समंदर भर दीये क्या तुम भी लिख लिख कर या वो भी लिख लिख कर नदियां भरते हैं है जी चलो चलो वाटर जाला चाहिए हां तो बीटा क्यूं चाहिए ये तो बताओ भई हमारे ऐंदर क्यूं नहीं पिसकते यह लिबता दो हम पानी नहीं पिसकते क्या ऑट भूरा Χुमשים मुझे तो गाना वी गाना पसंद दे अधिए और खाना भी खाना पसंद हाँ बेटा 26 से बालक बेटा तीन मिदान छोड़ गए वापस से तीन मिदान छोड़ चुके हैं एंजी चलो चलो ठीक है बेटा सॉंग नहीं है यह अपनी बनाई भी फर्माईश है यह हमने बनाया अब यह आपके लिए ठीक है तो बेटा देखो होता क्या है देखो अमोनिय की बात करते न तो अमोनिया को रिलीस करने के लिए एक तो पहली चीज़् का है अनर्जी की रिक्वाइर्मेंट नहीं होती समझेड़ों कोई ITP खर्च नहीं होती है ठीक है अब अगर हम हम निकालांगे आमोनिया अगर हमें इसको देने के जूरूत नहीं क्यों कि ए इतना पानी अफोर्ड नहीं कर सकते हैं हमारी केटनी कैसी है हम मीजोनेफ्रीक हैं हम अच्छी तरह से ब्लड को छान सकते हैं तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है विशिश्ट गुण है महारे अंदर evolution से हमने ले लिया है तो परेशान ना हो तो हम अगर पानी क्या करते हैं भई हम भी जो एक्स्ट्री वेस्ट रिना वो कंस्ट्रेटर फॉर्म के अंदर निकालते हैं समझ गए तो वैसे क्या होता एक सो असी लिटर यूरीन जो है प्रती दिन हमारे फिल्टर हो जाता है और न बढ़ा व्रक में पिरामीड होते हैं कितने बताओ में ड़क में कितने पिरामीड होते हैं दो पांच दस या अनुपस्थित आंसर दीजिए कि उत्तर दो भई उत्तर मैदान छोड़ वाके हैं बहुत सारे विध्यारती 26 मिंद 18 रह गए आई थिंक है ना अनुपस्थित पिटा यह अनुपस्थित है ठीक है न यानि कि एपसेंट तो आंसर क्या हो जाएगा पिटा एपसेंट हो जाएगा ठीक है चलो next mendak में दान्थ होते हैं बताओ बई कौन से दान्थ होते हैं mendak के अंदर होते हैं यह नहीं होते हैं यह बोखला होता है बताओ बई बताओ purodont होते हैं ठीकodont होते हैं या heterodont होते हैं यह बटा hetero है heterodont ठीक है या acrodont होते हैं उत्तर दीजिए कुछ बच्चे कह inomेख अच्छ के रहे हैं अच्छ पी इस सघ्री साइब है he क्या वह डी है किसका सही मानूँ है जी चलो बही मेरे बच्चों एक बात बता हो रहे तुम प्लूरोडोंट की बात करते हो तो क्या दुबारा आते हैं में टेको नात तुम देखने गए थे नहीं आते हैं तो बेटा प्लूरोडोंट तु भूल जाओ ठीक है ठीकोडोंट कि मतलब क्या होता है यहां पर होता है जो डन्त हैं और की अपर मैं और ववस्तित रहुत है समझे कि कि में सर्फिस था ना जो का उसमें पा जाते हैं नीचे वाले में क्यों cakes नहीं होते होँ करें एक्ष्यों तो अगर आप अनुपस्थित के लिए option होता तो आप यहां अनुपस्थित लगाते क्यों कि एक्रोड़न बोल दिया एक्रोड़न का बतलब क्या उपर के जौ में विवस्थित होते हैं नीचे के जौ में नहीं होते अच्छा एक और बात बताओ क्या यह काटने के काम आते है या नहीं आते हैं काटने के काम आते हैं या नहीं आते हैं उत्तर दे दो जल दे चैट बोक्स में हमेरे डी सही है मैंने कब मना किया मैंने एक्स्प्लेइन भी कर दिया काटने के काम आते हैं पताओ क्या काटने के काम आते हैं आते हैं चली मतलब मानना पड़ेगा यार बदा आयाता है मुझे को और कोई कि येश कुछकल नीट एस्पैरेंट नहीं आते क्यों नहीं आते पेटा अभी तो तुमने येस दिखा ता अब नों क्यूं कर रहे हो बालेट क्यों वह बात से खुद पर कॉंफिदेंस नहीं है क्या नहीं है नहीं है बता नहीं है बीटा चलो चलो मान ले चलो काटने के काम नहीं आते हैं ये लो काटने के काम नहीं आते हैं तो भी किस काम आते हैं, इनका कार्य बतादो बाप चलो, बताओ वे, क्या कार्य में आते हैं भई नहीं पता, तो लिखे दे न, प्यार से बेटा कि सर नहीं पता, फिर मैं बताओंगा बताओ भई मेंड़क के दाथ होते हैं, वो काटने के काम नहीं आते हैं, मैंने आपका उत्तर सही मान लिया लेकिन फिर किस काम में आते हैं भी, कोई तो काम होगा, बताओ मेरा बच्चों, बताओ, ऐसे ना बूजो पहेलिया, उत्तर देदो, सर चवाना रोंदना अच्छा अच्छा बेटा चमाना और रोंदना चलो भई मान लिया और बताओ और कोई बताने करता है नहीं आते हैं तो बेटा उत्तर दो बताओ 20 बच्चे के बीच क्या सोच रहे हैं कुछ तो आंसर दो सर नहीं पता यह बात बेटा बस यह लिख दो नहीं पता अब मैं बताओंगा ठीक है अब मैं बताता हूं बेटा अपर जो पर क्या होते हैं यह मान लो अपर जो है इस पर क्या यह दांत है बेटा माइक्र विलाए नहीं बना रहा हूं ध्यान रखना मैं दांत बना रहा हूं ठीक है इसको ऐसे कर लो चलो यह लो यह दांत है इसके ठीक है ऐसे बना लो यह दांत है अपर जो पर यह लोवर जो है यह क्या है बेटा ब्लैंक के खाली तो मान लो इसने क्या बड़ा क को यह दबा रही है क्या कर रही है दबा रही है दबाने का मतलब क्या बेटा होल्ड करना क्या होता है होल्ड करना तो यह किस काम आते हैं बेटा केवल यहां पर होल्ड करने के काम आते हैं समझ गे बेटा कुश्वा साब पढ़ लेना कहीं पर मेंड़क से पूछना एक बार म तो वो बता देगा आपको एक बार उंगली देखे देखना, फिर वो आपको बता देगा, समझ जाओगे आप बहुत प्यार से, कि यह काटता है या होल्ड करता है, ठीक है न, समझ गये मेरी बात को, ठीक है बिटा, तो आंसर क्या होगा, डी एक्रोडोंट, ठीक है, चलो जवालों का जवाब मिल गया तुम्हें, ओ जी, क्या बात है, इसे कहता है कंसेप्ट है, किसमें भई, लो जी मेंडग हुमें, ध्यान रखना, मेंडग क्या होता है, बेटा, उपर दानत होता है, नीचे भोकला होता है, ठीक है, चलो, अगला, मेंडग का वीनस तंत्र की ब से डिक्तिस्तान की उपस्तिती से बिन्न होता है, किसकी वरे से बिन्न होता है, बता दो मुझे एक बार, हैं जी, किसकी वरे से बिन्न होता है, बेट्चों, यक्रत निवाई का तंत्र, यानि की बिटा, रिवाई का तंत्र का मतलब क्या पोर्टल सिस्टम होता है, क्या होत चलो यक्रत निवाई कातंत रख निवाई कातंत रिक चिरा वर तीन वेना केवा क्या उत्तर है रवेंदर केव काज पटेल b नीट पिसक्ल एकूरेज़ यह अदो बीडिर के बिल्कुल कारेज़ प्रचल के बात करते हैं वpping video र Tutaj नी töम्री करते हैं ते रीनल वॉटल शिस्टेम ठीकिया और यक रत कुलत ऑबढर हीपेटिक hipetic portal system क्योंकि हिपेटिक हम कहां इस्वाल करते हैं भाई यहां हमारे liver के लिए करते हैं hipetic portal system है जी है क्यों होता है भाई बताओ बताओ लेकिन भाई इसमें क्या होता है जो capillary nerve होती है वो क्या लेकर जाती है इसमें capillary nerve है जो derived oxygenated यानि कि अनाक सीक्रत रख्त को लेकर जाते है ना कहां से半धा हाइं डिलिम से आगे बाव समझ में जुआ है ट्रिम तंत्र में क्या होतीं बेटा इनर पोटर सिंटम बिद्न होता है अगले बात समझ में चलो अगले प्रश्ण पर चलते हैं तीन भागों में विभजित हर्दे रिक्तिस्थान में पाजाता है किस में पाजाता है में डग में तिकली में मगरमच में मचली में आंसर देदो आंसर देदो रे भायों आंसर देदो देदो रहे देदो आंसर देदो मेरे सवालों का उत्तर दो जल्दी जवाब दो बच्चों एवे नहीं यार एवे नहीं पारा थोड़ा हाई एनर्जी सुपर डूपर हाई पक्का भाई किसमें अच्छा तीन भागों में भाई दोता है होता है ना मेंा कें अंडर होता है ना और वे वहाई ना कि मेरीहाथ सुना हर्दे टीन भाभुअ भांचितेना आपने में अस्ता मेमाना नहीं कर रहां तो दो क्या उंगे इसमें वैंत्रिक लोंग早 और एक और। इस बेटा उल्टा होता है समझ लुब कर 0 एक वेंट्रिकल समझागा है 101 फसेंट हां समझ यह होता है में चितले में हर्ट तो होता है इसकी ओर इतना थो तो मयहीं बीदून्द भड़ेगा तुम बूड़ो है ना दो वालिंद एक निले तो बिटा मेंने क्या बोला तो है आलिंद का मतलब क्या होता है एट्रियल होता है और वेंट्रिकुलर एक होता तो वैंने कौन सा बिटा गणत बोल दिया ठीक है समझ गए चलो आगे आजाओ अब हाँ अंगुटे का ना हो ना रिक्तिस्थान का लक्षन है वही किसका लक्षन है खर्गोश का मनुष्य का मेंड़क का वह बंदर का किसके में अंगुटा नहीं होता अपना तो है इसी है ना तो कोई दान तो करके नहीं है वही किसी गुरुजी को तो मनुष्य में तो होता है है ना अब बताओ वही तीन ओप्षन बचने है आपके वास कौन कोशे खर्गोश मेंड़क और बंदर अंगुटे का ना होना किसका लक्षन है क्या बात है भई मेंड़क का लक्षन है चलो भई ठीक है अगला प्रशन मेंड़क को प्रष्ट भाग तथा अधर भाग होता है प्रष्ट भाग यानि कि डोर्सल और बेंटल भाग की बात कर रहा है बच्चों प्रष्ट भाग और अधर भाग होता है कैसा होता है ओ तेडिकी। क्या बात कर दिया आपने। मेंर्ड़क नहीं देखा। यपाजी हमारा क्या हो गया। सब्सक्रों आप हमारा मेंर्ड़क Ὁ गया। ये लो। हैं जी ये मेंर्ड़क हो गया। इस प्रकार से। खीक है ये लों कोशिश करते हैं बनाने की ये लो मिंडग आगे की तरह बात करें तो कुछ इस प्रकार से को के ना कोशिश करने की बत है ए nam कोशी खन नहीं की दिकोना होता है इस ही पीछी के बाद के बात करतें पांच उंगलियां अंगल्य होती आप उप्पर के तरह बात करें इसके की तो ऊपर का बांग केसा करें इसको की ओपर कर देना त्हुछ बसते हो उल्टा कर दिना तो निचे तो पीला-पीला और उपर कैसा है ओलिव ग्रीन होता है ठीक है समझगे मेरी बात को क्लियर है हाँ तो आंसर क्या होगा बिटा हो जाएगा ओलिव गीन यूनिफॉर्मली और पेल येलो ठीक चलो गलत मत करो या इतना क्लियर करके बता रह है बेटा ओलिव का मतलब होता है ओलिव ठीक है ओलिव का मतलब क्या होता है जैतून ठीक है जैतून का पेड़ का रंग कैसा होता है बेटे उसके निकलता ना फूट वो कैसा होता है ग्रीन कलर का होता है है ना तो कलर क्या है ओलिव का मतलब क्या बेटा है ग्रीन रंग या है ना कैसा लिया हुआ हलका हरापन और दूसरा और कलर मिख्चता उसको बोलते है ओलिव है ना तो ओलिव ग्रीन होता है ठीक है हाँ बाई कौन से हमारे इंडिया के राणा साथ तो गाना इंपर बने ना मुझे को राणा जी माफ करना तो समझ गए वह गाना राणा जी के ल क्ते है क्ते है डिव गए डभी मेनडव इनदने ख reel होता है तो गयए ठीक है ऐसको खाया पर इसको इसे अजिंधर कहते हैं कोई आंसर दो है विए गरीन ऑइल नहीं हाटार घृन ओल्लिव की बात करते हैं बेटा फिगारे को तेल आता है, है ना, फिगेरों का तेल आता है, ओलिव का, जेतुन का तेल, उसका फोटो देख ले ना, समझ जओगे वो वाला कल्णर होता है, हाँ, उत्तर दो भाई, उत्तर, क्या है, B, हाँ जी, एस्टीवेशन में चला जाता है, है जी, हाँ उत्त नहीं कर पाते हैं, हमारी तरह नहीं होते हैं, हमारी तरह नहीं होते हैं, समझ जब चलो, किस प्रकार का होता है बच्चों बता दो मुझे है कुलाकार, त्रिबुजाकार, त्रिबुजिया, पंचबुज उत्तर दीजिए सोलवे प्रश्णिका आप सबकी कंप्टर स्क्रीन पर मोबाइल स्क्रीन पर छपा हुआ है बच्चों सोजल सिंग बेस, क्या बात है, बिल्कुल त्रिबुजाकार होता है किसा होता है, त्रिबुज के समान ट्राइंगुलर बोलते हैं न, ट्राइंगुलर है जी, क्या होगे बिटा लाइटे बंद हो गई इसकी तो हाँ, जल गई, चलो त्रिबुजाकार और स्नाउट होता है ठीक है बेटा चलो अब भाई साथ ये लो मेंडक यानि कि रणा जी की बात कर रहे हैं तो रणा जी टिग्रिना जी के बारे में बात कर रहे हैं और इनकी वाइब कौन है विदे से शाधी करके लाएं इसको बोला हमने रणा जी लिखे अब भाई कोन है ऐसे कंपेर मत कर देना आप यह टिग्रिना नहीं है तो रणा टिग्रणा के बारे में सही कतन को छाटी यह जोक से पाड़ बेटा ताकि आपका मन लगा रहे है ठीक है तो मजाग मस्ती जरूरी होती है माइंड फ्रेश होना बहुत जरूरी होता है बही ब बताओ ना के बारे में सही कतन छाटी है यह होमो थरमल होते हैं एक दिन में लबग 5 लिटर पानी पीते हैं में अधक के सर्में विशली ग्रिंत्यां नहीं पच्छाथा में में काफी लंबी पूछ पाए जाती है क्या आंसर होगा एंग अब टा ऐसे ना करो या देखो सही होता है क्या नहीं होता एक दिन में लबब पानी लिटर पानी पी लेता है बेटा अगर कोई कह देना तुमसे कि मेंड़क पानी पी लेता है तो मैं तुमसे वह मेंड़क तुम्हारे नाम कर दूंगा उसकी सारी जाजात तुम्हारे नाम कर दूंगा क्योंकि मेंड़क पानी नहीं पीता है है समझोफ की इस और इसकिन पर क्या होते है विए इ spectrum पाई जातीिक है इसकिन कैसी होती है चलिशता डिया पाई जाती है वेर्फ लिकर आ हूँ है ना और होती इसकी स्किन कैसे होती है नम होती है तो तुचा के जा रहा है क्या करता है वेटा यह पानी सोक लेता पीता नहीं यह बाद ध्यान रखना मेंड़क कभी भी पानी नहीं पीता है समझ गए तो मेंड़क के शरी पर विशली गरंतिया नहीं पाजाती है बिल्कुल सही मेंड़क के शरी में टोड के पाही जाती है फिरित पाहिस बेंदक के शरीर में जिसके अंदर विश गरंथिया पाई जाती हैं क्या नाम है ऐसे मेंड़क का इसके अंदर विश्व गरंथियां पाई जाती है अफवाद है यह अफवाद है यह बताओ कौन सा होता है वह फ्रॉग अक्षिता बिन्द बिटा लैग कैसे कर सकता है हमारा तो शांदा नेट चल रहा है परिशाने वारी बात ही नहीं है पर मेंड़क के शरीर के पश्च बाग में एक काफी लंबी पूछ पाई जाती है नहीं मान लिया हमने किसकी विश्गरंती की बात करें हैं जी दगोल्डन बाइन वर्ग व Nepal क्लैपिंग कर साथ है आँ, मेंड़क के गण की वात करेंं कौं सा गण है इसका देव गण हैं मनुष्य गण है हैं या कौन सा गण इसको भूत दीखेंगा ने दीखेंगा चलो ठीके बात करो हुए कौन सा गण इसका वैरिए गूड वैरी गूड मैं कि गण की बात बताओ औरडर कौन सा संबंध रखता है हमने शुरुवात में चर्चा करें दी इसके आधार काड के बारे में तो इसके आधार काड में जो इसका गष यह क्या आता यूडश्वीर शर्वा संपोड़ा जो नाम सुनाया मैंने बीका भूता ये हैं नेक्स्ट, वोकल सेक पाई । पाया जाते हैं नर्मनदुक में मानदाम applicants में दोनों में आ नहीं आंसर देदो, वकल सेक की बात कर रहा है है न वकल सेक, क्यい करते हैं साउंड प्रड्گ्यूस कौन करता है काउन शाउंड प्रड्ड्दूस करता है भाई नर्मिंडक बिल्कुल सही जवाब बेटा नर्मिंडक नर्मिंडक के पास क्या होता है भयार रेजोनेटर होते हैं क्या होते है रेजोनेटर तो देखो यह नीचे ये ट्रेटर निकल को क्या करता है ये मादा को क्या करता है एट्रेक्ट करता है ठीक है क्या करता है मादा को ये एट्रेक्ट करता है किसके लिए भाईया आन मिलो सजना मेटिंग के लिए है ने बूर्ट सजी निंगी आई समझ्जेव बात आई तो बीटा मेटिंग के लिए क्या करता है मादा सुती और क्या टिलेंटेड मेंड़क है मैं तो टर टर भी नहीं कर सकते तो मादा क्या होती है बेटा एट्ट्रक्ट हो जाती है समझ के हैँ ना फिर किंहोते हैं बीटा इनकी बिल्कुल ब्लॉक नहीं हो, आप साक्षाद दिखाए देदेगे, हम कौन होते हैं आपको ब्लॉक करने वाले, ठीक है, चलो, मेंडक की तुछा में उपस्तित गरंतियां होती है, कौन-कौन सी, शलेश्मा तथा विश्ट गरंतियां, स्वेद तथा स्थन गरंतियां, क्या बात है, क्या होती है, शलेश्मा तथा विश्ट गरंतियां होती है, है न, शीत निश्क्रिय मिंडक, रिक्तिस्थान दिस्वशन करता है, किस से करता है, शीत निश्क्रिय की बात कर रहे हैं, है जी, एस्टि विशन की बात करें, यह हाइबरनेशन है, क्या है बिटा, hibernation तो फेपड़ों से करेगा तनुपूट से करेगा वक्कल से करेगा यह तुचा से करेगा answer सटीक देना बेटा गलत उसकर मत देना शीत निश्क्रिय में इंडक से इसमें सुषन करता है किस से करता है वही और अंडर तो हमने कह दिया क्यां बात है किस से कट अपनी सक्से करेगा यह तो टन के दोर्रा ठीक है तोचा कैसी होती है नम होती है इसकी तोचा क्यों श्लेश में गर्ठी आप सित होती है आई बात समझ में चलो बिटा यह थोड़ी गर्दन दुखने लग गई है हैं जी चलो बई निम्न लिखित में से कौन सा लक्षण मेंड़क का नहीं है बताओ बई कौन सा लक्षण है जो इसका मेंड़क का नहीं है हैं पतली स्केल विहिंत अचा जलिये जलन अम्नियोटिक अंड़ाय तुचा से सन अच्छा मेंड़क का लक्षण नहीं है उत्तर देना भई मतला महानु भाओं की कमी नहीं है हमारी कक्षा में एक ढूंडो चार गिफ्ट में फ्री मिलते हैं और तीरी की क्या बात है बतलो क्या बात है बेटा क्या बात है प्रिंस ठाकुर भी अच्छा बेटा और और कोई महान व्यक्ति है उत्तर देना चाहेंगे ए अच्छा रोहित वर्मा सी क्योशन तो पढ़ो हाँ अब मेरी बात समझो बेटा हाँ अब पढ़ो क्योशन लक्षण मेंडग का नहीं है तो पतली और स्केल विहिंत तो पाई जाती है ना तो यह तो सही है जली जनन नहीं होता कि इसमें लारवन स्टेज देखने को नहीं मिलती क्या है और बहुत नर है वह अपने स्परम को कहां छोड़ता है पानी में तो छो आंसर यह एम्यूटी कंड़ा नहीं होता और तुच्छा से स्टन बेटा में लक्षण है यह तो है अगर गलती से मेंडग ने तुच्छा से स्टन करना बंद कर दिया ना तो बेटा इसकी फोटो पर हार चड़ जाएगा और हार भी कोई चड़ाने नहीं आएगा कहीं नही उप्र करके के समझ जो आग्ए पिछे के इसक्ले को एसे पड़ा उगा क्यों बटत तुच vamp से स्टन करता है वह इसलिए के सथे आसपास को फानी आसपास ठीक है समझ रहें वाद को तो अंसर क्या होगा वाइटा म केरीवा अनुपस्तित होती है यह मदत करती है किस में करत इसनुने को छोड़े ़ुल दो आप है ये उव्र घलत ए ये न चिकार को पकड़ने में नहीं शुसन में नहीं प्रणा ये आंस लूँ दम ट्रो टेसंवा चूर सब्सक्राइब इसको आगे जलते हैं rollINA में जल में निकट रहता है क्यों की वह इक रेता है बताव कि रेता है में जलके निकट क्यों रहता है अभी बात करी दिया हमने अंसर दो बच्चों अपने प्यारे प्यारे दात ना दिखाओ दात भी क्या दिखाओगा आपने इमोजी ऐसी बनाई जिसके खुद के दात नहीं है बेटा उत्तर चाहिए जेवाद जेवाद मोगेमबो खुश हो गया कैसा मिलता है बेटा तुच्व दारा सशन मिलता है ठीक है चलो भाई बात किसकी करें राना टिग्रिना किसका जोलोजिकल नेम है मिंडग का बाग का छिपगली का या चेंचुए का बोले दो केंचुवा किसका अब अब बशिरो उत्तर दे दो डी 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 अच्छा भई वा मेरे बेटा राना साब की बात खरीते हैं हमने हैं तुम राना साब को नराज करो टिग्रिना में तुम्हें छोड़ेगी नहीं आंसर क्या बेटा मेंडग का नाम है ठीक है चलो मेंडग उबेचर क्या लाता है क्योंकि ốcली इसमें पूछनीं पाय जाती इसमें फेबरी म्या जाते इसमें टेडी बॉल यह हądé जलतरः थं दोनों पर रहता है क्या होता है वह घ्र का अधान गया कि ठीज बयाओ कि ऐखल amazon i ूस्ट अगला प्रश्स किरी कि मेंड़क का इसकल होता है मैं कैसा होता है ट्राइक कंडायलिक पॉलीक गॉन मैंडङ का स्कल्ड कैसा होता है उत्तर दे जिए मुझे कि आंसर क्यों ग्पेटा मैंडङ का स्कल्डाइक गॉनक इसकल्डाइक फॉलीक प्रश्न का जवाब दो, मेरे सवालों का जवाब दो, दो ना ठीक है, चलो बिटा, बिल्कुल डाइक ओन डाइलिक होता है, ठीक है ना, चलो, नेक्स्ट में पाए जाते हैं, बैक्या पाँच उंगलियां वैं चार पांदान गुष्ट बता दीजिए उत्तर मुए, इस प्रणाम बिल्कुल प्रणाम पीडी चैनल वालो। सही है सर सही है हम तो बिल्कुल सही है उमीद करते हैं कि आप भी बिल्कुल सही होंगे आंसर क्या होगा option देखो क्या बात करती है आगे की तो चार उंगलियां होती है और पिछे के क्या होती है पांच पतांगुष्ट होती है और फिर क्या होती जिल्ली बनी वी होती है ऐसे जिल्ली किसमें सायता करती है तेरने में समझ गए तो आंसर क्यों बी हो जाएगा क्लियर है बिटा चार उंगली और पांच पादा अंगुष्ट होते हैं गलती से भी गलती मत करना मेंडेक किते के पूछ ले ना एक बार मेंडेक खुद बता देगा कि यह देख मेंडेक क्या करेगा टांग उची करेगा देख ले आगे कितनी है चार फिर यह टांग उची करेगा पिछ वाली फिर बतागा देख कितनी है पांच अब गलती मत करना ठीक है ना चलो मैंडेक में परजिनन करता है मैंडेक परजिनन कैसे करता है पानी में करता है या पेड़ो पुचर के करता है या मिट्टी खोद के करता है या पानी में कमल के फूल पर करता है क्या बात है भई मानना पड़ेगा क्या दिमाग लगा है कहां करता है Mendek punjan कहां करेगा सबसे अच्छा भीटा मेरे को पता क्या लगा option पांई की कमल पूल पर इससे बड़ी option में जिन्दीगी में ने देखां असतर रिये ना चलिये पांई के अंदर करता है Mendek में कपाल ये तंत्रिकाओं के संख्या कितनी होती है कत्रियो जबाया हो बताओ रही सर क्या है संतूलित कैसे करें बताओ क्या बात है बिटा बिल्कुल तंत्रिकाओं के संख्या की बात करी बिटा 10 पेर मतब 10 गुणा दो बराबर कत्री हो गई 20 उत्तर क्या होगा बिटा उत्तर हो जाएगा आपका यहाँ पर 20 क्या हो जाएगा 20 ठीक है चलो मेंड़क में तिर्तिये नेत्र पलक कहलाती है पिझेल नेत्र नेत्र निश्ली में नेत्र पलक निमेशाःःठ पटल उत्तर बता दो क्या बोलते हैं मेंड़क की तिर्तिये नेत्र पलक क्या कहलाती है सर बाइ मेनेट्वे उबर पड़ोसी का मांग लो, पापा का Wi-Fi on कर लो मुबायल का, मम्मी की Wi-Fi का लो, भाइ बहन की मुबायल का Wi-Fi on कर लो, ऐसे मज़ जब बहुत याद आती है, जब कोई छोड़ गए आता है न, उस टाइम नहीं आती है, जब वो चला जाता है उसके बाद आती है, हाँ जी क्या बोलते हैं निमेशक पटल या निक्टेटिंग मेंब्रेन है जी है ना हमारे अंदर क्या होती है वेस्टी जल है अपने अंदर नहीं है ठीक है अगर इन फूचर में कभी हो गई तो पानी मैयाश कर गाएंगे जरूत नहीं हमें गोगल लगाने की क्लियर है चलो निक्टेटिंग मेंब्रेन बोलते हैं हां तो मेंड़क की आहार नाल किसमे समापत होती है बताओ भई अवसकर में अमाशाय में शुद्रांत्र में या ग्रैनी में किसमें समापती है सर क्लियर नहीं दिख रहा बेटा आपका शुद्रा में आउगस्थ को बढ़ा लो ठीक है नयर्क को बचाओ मत 144 पे हो रहा होगा बेटा इसको 360 पे करलो ठीक है 144 पीसे 360 dla करलो अच्छा दिखाई देगा थुड़ा मध्यम देखना है तो 240 पीपर सेलट करलो ठीक है और पूरा देखना है तो बेटा 1080 पीपर सेलेट कर लो किसमें बेटा क्लोयका में खुलती है क्लोयकों क्या बोलते हैं अवसकर बोलते हैं आई बात समझ में चलो गो अगला प्रश्न बही द्रवित अर्ध पाचित भोजन कहलाता है द्रवित मतलब लिक्विड अर्ध पाचित मतलब क्या वही है ना जो फूड पचा नहीं है अर्ध पचा नहीं कि अनएब्जर्बेबल फूड की बात करें क्या कहलाता है पित्त कहलाता है बोलस कहलाता है काईम कहलाता है या मल कहलाता है आंसर दीजिए Give me the answer first Give me the answer first हाँ क्या कहते हैं बिलकुल बेटा इसको क्या बोलते हैं पित्य तो बाइल हो गया बूल जाओ बोलस क्या हो गया भी या गास हो गया है ना काइम क्या हो गया बेटा पेस्ट हो गया और मल क्या हो गया मल तो क्या बोलो एक्सक्रिट्री वेस्ट ठीक है देशी बाशा में क्या बोलते हैं इसको पॉट्टी है जी है है निकल जाती है समझ रहे हो ना जब पेट के हलत बिगड़ जाती है तो यह बीना बताए ही निकल जाती है पेश्या हैं इंटर्नल और बिय में कोशीष क लेती है बस अब आने वाली होती न तो बस फिर आ ही जाती है समझते व बात को तो क्या बोलेगे बेटा इसको option क्या जाएगा काईम हो जाएगा तो हमारे अंदर होज़ा मारा stomach होता है, हमारा आमाशे होता है इसमें क्या होते है कुछ रुगीज प्रेजेट होते है, कुछ रुगीज जो हम भार उपस्त होते हैं एक तरह के हम कहते हैं कि वलन होते हैं फोल्ड कह सकते हो तो इनके अमद्दे में क्या होता है कि जो हमारा जो भूजन है वो पच्छता है गटी नुमा सनने चना मालनों की जिसे गहूं में गटी में गहूं पिस्ते हैं वैसे खाना जो यहां पर पिस्ता है और अगर यह वदन चाहिए इस चीज को इसमें रुगेई नहीं है काइम प्रपर नहीं बन रहा है स्थमक नहीं है ठीक है पतल स्थमक में रुगेई जो है फोल्ड वलन दिखाई नहीं दे रहें तो विनिमाई की बात कर रहा है ठीक है श्लेश में जलसे नम बनी रहती है पतली होती है इसमें रतिक्या पूर्ती प्रुचर होती है इन में से सबी यह सारे ही आंसर है बताओ भई चलो है जी बतादो भई बतादो बेटा इंटारा पाड़ता बनता कुछ नहीं है मैं कैसे बिरिमाई किस में होगा बेटा दी में होगा चलो भाईया तो फेफडों में वाईयू का प्रवेश किस से होता है बताओ भाई कौन से लाइन डाली वी है तो चासे मुक गुहां से, मुक से या अवसकर से बताईये 35 प्रशन का उत्तर बताईये गुड इवनिंग सर जी, आल परपस फैंस बिल्कुल बेटा, वेरी वेरी गुड इवनिंग, ठंड वाली, शाम का आपको प्यार भरा नमस्कार ओल परपस फैंने आंसर दिया है भाई, सर मुक गुहां से अच्छा, चलो पक्का मुक गुहां से करता है न, कोई अवसकर तो आंसर नहीं दे रहा बेटा, बूल के भी अवसकर मत दे दे न, क्योंकि वहां से जो हवा गुछती है न बेटा, पिर वो कहीं और से नहीं निकलती समझ रहो, हाँ, तो बेटा मुक से नहीं होगा, आंसर क्या होगा, आंसर होगा हमारा 65 की बात कर रहे है, मुक गुहां से लेता है, क्या करता है, मेरी बात सुनो, क्या करेगा मुक गुहां से, कैसे बुखुमे लिया आपने देख़ा ऐसे फॉक के नीचे गलपड़ा फूल जाता उसका, क्या करता है हवा बढ़ता और जटके केसे धक के से क्या करता है अंदर होगो बेज़ता है हमारे अंदर क्या नेगेटिव तो कि Each तो नम होती है समझ गए तो फेफडों में बात कर रहा है तो वायोग प्रविश किस्ते होगा बेटा मुख गुहा के द्वारा होगा तो आंसर क्या हो जाएगा भी हो जाएगा है ना चलो ठैंक गॉड किसी ना वसकर नहीं दिया है ना चलो भई पैरिकार्डियम होता है क्या होता है पैरिकार्डियम बताओ भई पतला पारदशिव दो इस्तरिये मोटा क्यूटिकलर वद दो इस्तरिये मोटा पारदशिव तीन इस्तरिये यह पतला पारदशिव चार इस्तरिये क्या होता है पैरिकार्डियम बेटा बात करते हैं पैरिकार्डियम मायोकार्डियम ए दे दिया उसके बात भी अगर आंसर सही नहीं दे रहे तो फिर तो भाई मामला गड़वड़ है sir unacademy मैं कैसे admission लों बेटा मेरे पास आज फीजी चैनल वाला बीटा देखो मेरी बात सुनत नहीं करना फई पीजी चैनल सुनना मेरी बात को क्या करना लेन indulge के लिए लो आनथे चाुप स्थार्ट आडवी की एप डानलोड करनी हैं पना mobile नमबर डालोगे डालोगे hoping OTP आएगा OTP डाल दोगे डाल दोगे खुल गया वहाँ पर ऐसे बार बनावा था ऐसे सर्च का ठीक है वहाँ जाओगे क्या सर्च करोगे अजय सिंग ठीक है अजय सिंग है ना तो महाँ जाते बेटा मेरी यह ना काले कालर की टिशेट में फोटो आजाएगी ठीक है फोटो पर क्लिक करोगे है ना फोटो पर क्लिक करते मुझे क्या करोगे फोलो करोगे फोलो करने के बाद क्या करोगे सब्स्क्रिप्शन पर जाओगे ठीक है बेटा सब्स्क्रिप्शन पर जाओगे वहाँ पर दो प्रकार के मिलेंगे आपको शेर्शाह जो समझ में है डाल देना ठीक है बिटा हो गया तुम्हारा एड्मिशन मैं आपको याँ डेडिकेशन से पढ़ा रहा हूँ पैसा मेरे लिए इतना इंपोर्टेंट नहीं है जितना आप लोग का सेलेक्शन इंपोर्टेंट है ठीक है बी सीरियस लिटरली बी सीरियस मुझे कुछ नहीं चीए बेटा आपसे समझ गए बेटा तो मैंने एड्मिशन देने का तरीका बताया है ठीक बेटा क्लियर है चलो नहीं सर अपने हग के लिए तो लड़ना चाहिए तो बेटा मैं हग के लिए नहीं लड़ रहा हूँ मैं तिसमें बता दिया है मैंने PG चैनल वाले को पेटा पीजी पेटा ऐसे होगा तो बस मुझसे पूछे तो मेरा नाम इस्तमाल ले ले लिए कि मेरापसेंट के छूट मिलेगी लेलो 10 की छूट क्या बुराई है है ना सैर हमारे सर ने बटायता हमें हाँ तो बेटा बतायता तो दिये तो नहीं न तुमें पे एंटी की वेबसेट पे अप्लोड कर दूगा और तुम्हें पता लग जाएगा है ना मेरी प्रोसेजिंग चल रही है बेटा मैं सोच रहा हूं कि फटा फटा से नीट के फॉर्म कंप्लेट करके है मैं लॉंच कर दूँ है ना पल्ले भी दिवे दी बेटा जैसे को इंफ फिर किसकी बात करते हैं अंदर की तरह बात करते हैं तो यहां पर मायोकार्डियम हो जाती है ठीक है ना और बितर की बात करें यहां पर तो एंडोकार्डियम हो जाती है ठीक है तो जो मद्दी का वाग होता है मायोकार्डियम इसी में क्या होता है हर्दे यानि की हार्ट हो रहा है ठीक है कैसे होते हैं प्रोनेफरीक होते हैं मेटानेफरीक होते हैं मेजोनेफरीक होते हैं इन में से कोई नहीं और यह प्रस्ट दो वापस आ गया है जी प्रस्ट रिपीट हो गया है बच्चों आंसर दे दो, क्या आंसर है, कैसे होते हैं, प्रोनेफरीक, मेटानेफरीक, मीजोनेफरीक हैं, इन में से कुछ भी नहीं, क्या आंसर होगा, मेटा सी होगा, ठीक है, मीजोनेफरीक ग्रीक वर्ड है, मीजो का मतलब मध्य में, नेफरीक का मतलब क्या होते हैं, नेफरोन अथा समझ गए ना मद्य गुर्दा आस्थाई गुर्दा इसको बोलते हम वही था तो मेंड़क के मुत्र में आस्थाई रूप से किस में संचित होता है बताईए भाई मेंड़क में मुत्र जो है वो आस्थाई रूप से किस में संचित होता है व्रक्क में, मुत्राशय में, मुत्रवाईनी में, अवसकर में आंसर दीजिए बेटा तुम 10th में हो ना कोई इशू नहीं है तुम 11th का पॉल्लो तुम्हारी 10th तो ऐसे हो जाएगी ना मक्खन ठीकि बेटा, बिल्कुल प्योर मक्खन समझ में नहीं आएगा कि सर में 10th पढ़ क्यों रहा हूँ तुम्हारे 10th में मेरिटी आएगी सीधा गेरंटेड़े बेटा, जितने भी अध्यापक गणी यहां पढ़ा रहे है ना उनसे पढ़ लो, तुम 11, 12th का बढ़ागे 10th तो तुम्हारी ऐसे निकल के जाएगी तुम सोच भी नहीं पाऊगे ठीक है, क्या होगा बेटा, आंसर B, मुत्राश है क्लियर है, चलो मेंड़क के, मेंड़क में हर्दे स्पंदन का नियंतरन किस से होता है बहुत ही प्यारा और महत्तोपूर्ण प्रशन है, बताइए भई, क्या है महत्तोपूर्ण प्रशन है important है अनु मस्तिष्क की द्वारा मेरु रज्जु के द्वारा मस्तिष्क पुछी के द्वारा या मध्य मस्तिष्क के द्वारा बताईए मैंड़क में हर्दय स्पंदन का नियंत्रन किस से होता है इसपंदन दर की बात कर रहा है हर्ट वेट की बात कर रहा है बताओ बही किसके द्वारा होता है जल्दी से उत्तर दे दो बहुत अच्छा प्रश्न है अनु मस्तिश्क, मेरु रज्जू, मस्तिश्क पुछ या मद्य मस्तिश्क वेटा उतर नहीं आ रहे हैं आप सबके कहां से हो गा बेटा आंसर होगा बेटा मेरी रज्जु बेटा क्या बात करो कहां से होगा मस्टिश्क पुछ से होगा किस्त नाथा तक काजिल परते हैं always right answer मस्तिश्क पुछ very good काजिल बेटा next नेक्स्ट नर्मेंडक में शुक्रवाई काएं किस में खुलती हैं बताओ भई नर्मेंडक में शुक्रवाई काएं किस में खुलती हैं शुक्रवाहीनी में बिडरनाल में अवसकर में या मुत्रजननवाही में हमने बात करा था हमने बात करी थी नर्में शुक्रवाई काएं किसमें खुलती है कि पुश्कल अनुज कुश्वा डी अच्छा और कोई जवाब देने वाला रविंद्र कुश्वा बी अच्छा काजल पतेल बी चौदरी कंचन डी पीजी चैनल भी अच्छा बेटा मेरी बात सुनो शुक्र वाहिनी बूल जाओ मैंने क्या बताया था आपको बिडर की नाल अवस्कर नहीं होगा और मुत्र जनन वाहिनी तो बिलकुल नहीं होगा मैं मान लिया कि आपके जो इसमें जो अवस्कर कर थूब अगर बनलिका जोड़ती हो जुड़ी होती है नर के अंदर तो यहां पर जो मुत्र मारग है और जो इस पॉम निकलने का मारग है नहीं शुक्रणों का मारग है वो एक ही होता है मना नहीं कर रहे लेकिन नर्मेंड होती हो वह कहां खुलती है नर्व मादा के गौनेड की हमने बात करी थी है ना किसमें लैर्वाल स्टिच के अंदर तो यहां पर जोसकी जो इकाहां खुलेंगी बिडर की नाल में है ना बिलकुल यतिन गुपता नीट के लिए क्यों नीट की नियदी करें है यह बता हूं हम नीट की तियारी ना सरकारी एग्जाम के निट के लिए बैठत है यहां पर कोई गयर्वर्मन्न Zac जो कंडेट कर वा और फिर आप उसको पास कर लो गहां समय रहा है तो सब क्यों है है ना तो option B is the right answer next नर्मेंडक में शुक्राणों के स्थनांतरन के उचित मार्ग का चैन की दिए बेटा बहुत important question है कई बार पूछा जा चुका है ठीक है यानि कि किसकी बात करते हैं यहां पे शुक्राणों का जो pathway है ठीक है ना sperm pathway sperm pathway ठीक है इसके बारे में बात करनी है तो 41 नमर का प्रश्न है उत्तर देदो इसका सही जो है correct pathway क्या हो जाएगा हाँ बिल्कुल करवाएंगे no doubt यतिन कहने की बात यह है यतीन और आप तो आप तो बिटा प्लस के स्टुलेंटो है न तो आपकी तो प्लस की क्लास है स्टूलें और कल से प्लस की क्लास एक उस 11 बज़े से स्टूलें है न यतीन आपको पता है चैप्टर कौन सा लेने वाल कि अच्छा सी सत्यम कुमार निराला जी बताइए जी तो बेटा ऑप्शन नहीं है अच्छा जी लिखाए कि मुझे लगा जी लिखाए जी उप्शन तो ही निए इसमें आइकों इकानिक का हूँ अरे बिल्कुल यतिन अहां Iconic क्यों I don't I know मुझे पता है बेटा आपने क्वेरी भी रेस्ट करी थी कि सर अभी तक मेरे पार्ट में नोट्स नहीं आए Am I right? सही क्या रहा हूं ना है ना बेटा आपने क्वेरी रेस्ट करी थी ना आज यह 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 तिन हां बेटा आप मिर को आपने फॉलो कर रखा है ना वहाँ पे जाके देख लो टाइम टेबल आपके सामने है जो प्लस का टाइम टेबल है ठीक है ना क्लासिस का वो आपको मिल जाएगा वहाँ पे आप चप्टर देख सकते हो है ना रिप्रोडक्टिव हेल्थ जो है हम कर रहे है वहाँ पर ठीक है बेटा क्लियर चलो तो अब देखो इसका आंसर क्या होगा समझ जाईए आंसर क्या बेटा पहले व्रशन में फिर शुक्रवाही का है फिर व्रक फिर किसकी बात करते हैं बेटा बिडरनाल आगया आग र क्या हो गया बेटा यहां पर सी हो गया के जैए कद चलो करण अजो जूर Barack अच्छा एना इना भी हमारी ब्लस कि स्टुडेंट है एन एए ना एना बिटा मैं गलत कहा रहा हूँ क्या आप लसकी स्टुलेंट है ना एना अंजुम शैद तो आज एना का बर्ड था तो विश्यू वेरी हैपी बिर्थडे एना क्लियर आज एना का बर्ड है ना मुझे पता है बिटा मैं अपने सारे बच्चों को पहचानता हूँ बढ़े है या नहीं है बताईए पहली चीज तो यह है बिटा एना बर्ड है ना हा लिखो या ना लिखो जी बढ़े बच्चों हमारे बीच में एना है एना अंजुम शैद बिटा सब इनको क्या करेंगे एक बार बर्डे विश्च करेंगे ठीक है तो विश्च विश्च विए वैरी हैपी बर्ड डे डिया एना क्लियर बीटा हमारी साथ में हमारी स्टुडेंट है तो सब उसको क्या करेंगे up करेंगे और उसको उसकी बर्ड़ एक लिए विश्च बैस्ट विश्ट दिन ठीक है happy birthday very good बेटा very good देखो यह हमारे यूट्यूब वाले प्यारे प्यारे बच्चे हैं जो हमेशा हमारी बात मानते हैं हमारी बात रखते हैं देखिए आपके लिए कितने लोगों ने कितने केक और गिफ्ट भीज दियें बेटा मान लिया कि सब विर्च्वल हैं लेकिन हैतों सही भावना है जुड़ी है इनके साथ में ठीक है चलिए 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 फॉर्टीटू नमर का फ्रशन कर लें कॉश्चन कर लें चल कोई कोई बिल्कोना थैंक्यू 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 ना नो नीटू थैंक्यू रहता है तो इसका कारण क्या हो जाैँका उत्तर दीजीए क्या है कि कौन बताएगा कि कजल पटेल सी विर्यन मेवारा मीना सी कज रोहिद पटेल वेलकम एना अरे बिटा आंशर देले मेरे लाला सर मुझे क्लियर नहीं दिख रहा बिटा आप इसको है ना वेजरेजुशन जो है आपके सेल का आपके मुबाइल फोन का उसको थोड़ा इंक्रीज कर लो बढ़ा लो रेजरुशन को है ना 240 पीबे कर लो 360 पीबे कर लो जैसे आपको सुटेबल हो फिर आपको विजिबल होगा हाँ जी आंसर दे दो भई क्या बात है आंसर क्या होगा बेटा C and D है जी C हाँ चलो तो भई में डेक एक आसमता पीए छोड़ दो है ना विकल्प क्या है कुछ समय धड़कता क्योंकि हर्दे की बात करते हैं यहां पर क्या हर्दे पेशी जनित प्रकरती का होता है हर्दे म होता है की नहीं होता है होता है खुद से क्या करता है इंपल्स को पैदा करता है जनरेट करता है तो उत्तर क्या हो जाएगा है यहां पर C और D यानि की option C बहुत मेरी बात सुनो यह सब अगर क्रिया कलाब हुए हैं तो इसका मतलब क्या हुआ है तब ही तो हार्ट ट्रांस् सुचों की हार्ट अगर बाहर खुद से इंपल्स जनरेट कर रहा है तो हार्ट का ट्रांस्प्लांट संभा हुआ है हुआ है ना है ना तभी तो गाना बना तभी तो गाना बना बही में दिल लाया तेरे लिए समझे मतलब शायर को भी पता है ये लिखने वाले को वो जरूर साइंस का स्टुटेंट रहा है तो उसको पता था कि हर्ट ट्रांस्प्लांट संभा हुए हर्ट का ट्रांस्प्लांट संभा हुए इसलिए क्या गाना बना बही दिल लाया है मैं तेरे लिए तो बेटा निका सब्सक्राइब हो जाएगा ना है फिर्ल ट्रांस्प्राइब इसको बोलते उसमें बोल देंगे कि मैं सिर्व लाया तेरे लिए है ना? समझ रहो बात को? समझ रहो ना? चलो बच्चों क्लियर है कि सर जी नीट में आया हुआ है और बिल्कुल बिटा हमने कब माना किया तो तयारी तो नीट की कर रहे हैं तो यह कोशन आएगा नहीं समझ रहे हो किसमा आएगा बिटा नीट में आएगा है ना समझ गए मेरी बात को चलो बच्चों अब देखो बेटा यहां पर देखी आपके सभी अध्यापक गण यहां पर आपके समक्ष उपस्तित हैं ठीके बेटा दो मिनिट लूंगा आपके प्लस क्लासिस के शीडूल की बात करें बेटा जो भी यहां पर प्लस के स्टुड मंगलवार और बुद्वाग गुरु शुकरवार की बात करें तो एट एम पर निकल गुएल सर की क्लास है अनुफ वशिष सर है इनकी क्लास जो है वो टीटीएस पर है आठ एम पर ठीक है अजय सिंग जी है भई मैं खुद आपके सामने बेटा वाओं मेरी क्लास है ग्यार बज़े अपने क्लास लेंगी प्लस क्लास का शीडूल यह आपके सामने है ठीक है बेटा क्लियर तो इसका स्क्रीन शोट ले लो बेटा सबसे बेटर रहेगा वरना यह तो आपके पास PDF तो मेली जाएगी Special Class का schedule हमने पूरा schedule बना दिया है आपके लिए बिल्कुल बात कर रहे है कि सकी schedule वाली है ना तो देखो मेरी class सुबह जो special class होती है बेटा हमेशा जो हमेशा अब हम class लेंगे उसका schedule टाइम हमने क्या fix किया है बेटा 9 बजे का तो मेरी हर एक special class को आपको join करना है एप पे मुझे फॉलो करना है अजय सिंग नाम लिखना है आ जाओंगा शकल देख लेना ठपा लगा देना नौब बजे रूज क्लास होती है बरी मेरे बेटा कब स्पेशल क्लास जिस दिन हम प्लस की क्लास लेंगे उस दिन हमारी स्पेशल क्लास नहीं होगी बागी हर दिन हमारी जो होगी क्या स्पेशल क्लास होती है ठीक है निखिल गोहल सर की क्लास दस बजे होगी बकुल देव सर की क्लास आपकी सवा बारा बजे होगी पूजा व्यास महम की class जो है 4 बजे होगी और पुझा व्यास महम की जो class है वो alternate है ठीक है plus की class जो है उनकी 4 बजे होगी एक दिन और फिर एक दिन उनकी special class होगी और अनुव वशिच सर आपको पाए जाते हैं मिलते हैं बिल्कुल पूरी तयारी के साथ में सर energetic high energy के साथ में रात को साड़े 10 बजे सर की रोजाना class होती है तो बेटा आपको कोई भी notification की requirement नहीं है सबके time आपको पताग लग चुके हैं तो अपने आप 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 आकर join कर लीजेगा ठीक है चलिए अगली बात करते हैं यूट्यूब schedule की अब हमने पूरा schedule बना दिया है समझेगा अनूव वशिश सर जो chemistry आपके लिए ले रहे हैं वो यहाँ पर आपको शाम को 5 बजे अनकेडमी की जो नीट वीजे चैनल है यूट्यूब हमारा उस पर मिलेंगे 6 बजे बकुल देव सर की biology की class होगी 7 बजे आपके निखिल गोयल physics पढ़ाएंगे पूजा व्यास मैडम आपको 8 बजे biology पढ़ाएंगी और मैं आ जाओंगा टपक के एकदम आपके समख्ष रातरी 9 बजे biology लेकर ठीक है बेटा समझ गया मेरी बात को तो यह हमारा YouTube schedule हो जाता है क्लियर बेटा तो लक्ष 2.0 अब हम यहाँ पे नया वर्दन स्टार्ट करें बेटा हमारा लक्ष 2.0 अब अभी तक पढ़ रहते 1.0 अब हम आगए हमारा अपग्रेड वर्जन लेकर यानि कि 120 दिनों का प्लान है बेटा तो अभी तक जो हमने तयारी करी है वो तो हमारी धुआदार थी ही सही लेकिन अब कैसी होगी जबर्दस्त जोड़दार और बिलकुल क्या लक्ष पाने वाली होगी यानि कि जो अब तक हम सेलेबस कर चुके हैं कम्प्रीट वहाँ तक हम पने पूरा किया अब इसके आगे के जो भाग है वो लग बग हम बात करें आपका पूरा जो शेडूल पूरा कोर्स है वो हम किते दिन में पूरा कर देंगे 120 दिनों में पूरा कर देंगे तो लक्ष 2.0 के साथ जुड़े रही है तो ऐसे बच्चे जोनोंने आच से तयारी शुरू करी है यानि कि क्या भई हम बात करते हैं यहाँ पर 0 से hero बनने का सफर 0 से hero बनने का जो सफर है बिटा वो 120 दिन में आपका पूरा हो जाएगा तो चिंता ना करिए बने रही है जुड़े रही है हमरे साथ लक्ष 2.0 के साथ में तो सभी आपके शिक्षगणिया आपर उपस्तित हैं ठीके बच्चों चलिए तो आज के lecture में बस इतना ही बच्चों मुझे जो आपको बताना था मैंने आपको बता दिया है तो आप सब के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद तो Unacademy एप पर जो भी नए बच्चे हैं हमसे जुड़ें मुझे फॉलो करें ठीक है सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को बेल आकान को हिट करें लाइक और शेयर करें और PDF डाउनलोड करें हमारे नीट अनकैडमी वीजी के चैनल से तो बच्चों आज ही कक्षा में बस इतना ही मिलते हैं कल की कक्षा में तब तक के लिए धन्यवाद, शुबरात्री गुड नाइट